Hello guys, welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. So इस वीडियो लेक्चर से हम कवर करने वाले हैं science and technology part 2 का स्टैंडर्ड टेंथ का जो अपना थर्ड चैप्टर है वो, ठीक है। थर्ड चैप्टर का कौन सा वीडियो है, ये सेकंड लेक्चर है। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या देखा था, जो यूनिसेलुलर, अ, अ, जो यूनिसेलुलर स्पीसीज है तो उनमें Asexual reproduction कैसे होता है वो देखा था हमने, ठीक है। बडिंग, बाइनरी फि-, बाइनरी फिजन वो वगैरह की, अ, सब प्रोसेस हमने कल पढ़ ली थी, ठीक है। तो अभी हम उसके नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तो हम आज क्या कवर करने वाले हैं, तो आज हम देखने वाले हैं कि Asexual repro-, reproduction in unicellular. अभी हमने क्या पढ़ा था कल, कल पढ़ा था यूनिसेलुलर, तो अभी हम पढ़ेंगे मल्टी, मल्टी सेलुलर वाले ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, उसमें पढ़ेंगे। ओके, सो ज़्यादा टाइम नहीं करेंगे, वेस्ट नहीं करेंगे, तो स्टे ट्यून्ड गाइज। चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। हाँ चलो मेरे साथ साथ में पढ़ना है। देखो क्या है ये, Asexual reproduction in multicellular organisms. तो अभी हम कल से क्या पढ़ रहे हैं, Asexual reproduction ही पढ़ रहे हैं, लेकिन अभी क्या देखने वाले हैं हम, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में देखने वाले हैं, ठीक है, राइट। हाँ ठीक है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। सो देखते हैं, फर्स्ट है अपना फ्रैगमेंटेशन। तो क्या बोलते हैं, फ्रैग-, फ्रैगमेंटेशन क्या रहता है, देखो, This type of asexual reproduction occurs in multicellular organism. In this type of reproduction, the body of parent organisms break up into a many fragments and each fragment starts to live as an independent new organism, and this type of reproduction occurs in algae like Spirogyra and sponges like Sycon. So देखो फ्रैगमेंटेशन उसके नाम में ही लिखा है, नाम, नाम से ही समझ में आता है। फ्रैगमेंटेशन मतलब क्या होता है, कोई एक ऐसे मान लो कि कोई एक बड़ी स्केल है, उसके हम ऐसे बीच बीच में से ऐसे कुछ, अ, उसके कट्स कर रहे हैं, ठीक है। तो उसको कट कर लेना मतलब क्या है, उसको अलग-अलग फ्रैगमेंट में डिवाइड कर लेना, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं फ्रैगमेंटेशन। तो ये एक ऐसे निकल के बाहर आ जाएगा, ये एक पीस, ये एक टुकड़ा। सो ये एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म बन गया। ये इंडिपेंडेंट, ये अभी लाइफ, अ, जिंदा रह सकता है, ठीक है। ये इसको अभी इसके ऊपर जिंदा रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब ये हो गया अपना, ये पूरा हो गया पेरेंट और ये हो गया उसकी डॉटर या, ठीक है, डॉटर। तो इससे ये अलग बन गया, कट के आ गया, ठीक है ये। तो इसको बोलते हैं हम फ्रैगमेंटेशन की प्रोसेस। सिंपली फ्रैगमेंटेशन मतलब क्या है, तो कट हो जाना, ठीक है। एक स्पीसीज से एक स्पीसीज के पार्ट्स अलग-अलग, ऐसे मान लो कि आप है, ठीक है, ये कोई ये मान लो कि आप है, ओके। सो अगर आपका ये बीच में ये एक हाथ कट गया, ठीक है, ये फिर एक हाथ से दूसरा आपकी स्पीसीज बन गई, ठीक है, ये, ये पॉसिबल नहीं है, this is a hypothetical condition, but मैं समझाने के लिए बता रही हूँ, ठीक है। सो ये पूरे ये हाथ आपका जिंदा है, इससे आप हुबेहूब आपके जैसे फोटोकॉपी बन गई, तो फिर ये कौन सा, कौन सी मेथड हो जाएगी, तो ये हो जाएगी फ्रेगमेंटेशन की मेथड। समझ में आ गया, ठीक है। तो ये स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा मतलब one of the type of algae, ठीक है। तो इससे क्या हो जाता है, देखो ये है स्पायरोगायरा, तो ये क्या कर लेती है, ये खुद को ऐसे बीच में से काट लेती है, ठीक है। एक पार्ट इसमें डिवाइड होगा और एक पार्ट यहाँ, तो ये दोनों के दोनों पार्ट अपने आप इंडिपेंडेंट रह सकते हैं। इस, इन दोनों पार्ट्स, पार्ट्स को इसके ऊपर डिपेंड रहने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप जिंदा रह जाएँगे, ठीक है। वो अपना खुद को, अ, खुद को जिंदा रखेंगे अदर, अदर प्रोसेसेस करके, ठीक है। सो इस प्रोसेस को बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन की प्रोसेस, राइट। देन आगे क्या है देखो, whether there is a plenty of water and nutrients are available to spirogyra, its filaments grow up very fast and breaks up into many small fragments. तो देखो अलगी जहाँ पे रहती है वहाँ पे ज़्यादातर वाटर, वाटर एरिया होता है, राइट। तो उस, उसको क्या होता है, सफिशिएंट न्यूट्रिशंस मिल जाते हैं वाटर से और अदर मटेरियल्स से। तो वो क्या करता है, उसके पास अभी ठीक है इतना बन गया, उसके पास ठीक है जितने चाहिए उतने न्यूट्रिएंट्स है, तो वो क्या कर लेगी, वो खुद को ब्रेक डाउन कर लेगी। तो ये सीधे से जब ऐसे कट हो गया तो सीधे डायरेक्टली डेवलप हो रहेगा क्या, नहीं, तो पहले तो वो अंडर डेवलप रहेगा, राइट। तो वो, वो भी उसको भी जल्दी फटाफट न्यूट्रिशन और वाटर मिल जाते हैं, तो वो भी फटाफट अपने आप को, अ, अपने आप को डेवलप कर लेता है, okay. Then each fragment starts to live independently as a new spirogyra. मतलब ये क्या, ये अलग स्पायरोगायरा हो गई, मतलब अभी यहाँ एक स्पायरोगायरा से कितने बन गए, दो अलग अलग स्पायरोगायरा बन गए, okay. Of Cylon breaks accidentally into many fragments, each fragment develops into new sycon. तो ये एक ब-, एक से दो अलग-अलग बन जाएंगे और ये दो अलग-अलग इंडिपेंडेंट रह जाएंगे, okay. Then there is a process of regeneration. So अभी हम इसको पहले इरेज कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ, आ जाए नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है, ओके। हाँ, तो क्या है अभी नेक्स्ट प्रोसेस है अपनी रीजनरेशन की। सो देखो रीजनरेशन में क्या होता है, ये देखो अभी डायग्राम देखो, अ, डायग्राम में से आपको कुछ अंदाज़ा आ जाएगा कि ये रीजनरेट कैसे करता है। उसके नाम में, नाम में ही है रीजनरेशन, मतलब क्या, किसी चीज़ का जनरेशन और उसका फिर से जनरेशन, तो उसको क्या बोलेंगे, रीजनरेशन की प्रोसेस, ओके।
तो ये प्लानेरिया वगैरह में होता है। देखो अभी क्या है, you may know that wall lizard, wall lizard मतलब वॉल लिजार्ड तो पता है ना, ऑलमोस्ट हर किसी के घर में होती है। तो वो breaks up and discard some part of its, of its tail in emergency. तो क्या करता है, जैसे कि मान लो कि हमको पसंद नहीं है छिपकली, राइट, तो हमने उसको मार दिया, तो हम लोग, हम तो नहीं मार सकते, लेकिन कभी-कभी हो जाता है। तो क्या होता है, वो पूरी की पूरी ऑलमोस्ट तो कभी कभी मतलब नहीं मरती पूरी, एक आधे रेयर केस होगी, नहीं तो वो ज़्यादातर क्या कर लेती है, अपने पूंछ को, अ, अ, टेल को हटा देती है वहाँ से और चली जाती है। तो फिर अगर आप कुछ दिनों के बाद उसी सेम छिपकली को देखोगे तो उसकी टेल एज इट इज़ वापस आ गई रहती है। तो that is the process of regeneration. वैसे ही माउस के साथ भी होता है, वो भी अपनी पूंछ छोड़ देता है। अगर हम, हम उसके पीछे पीछे ऐसे दौड़ गए, हाँ ठीक है, यहाँ पे लेती हूँ, मान लो कि ये माउस है, ठीक है, ओके, अगर और हम इसके पीछे पीछे भाग गए, हम इसके पीछे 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 भाग गए, तो क्या करेगा ये, तो ये, ये अपनी पूंछ छोड़ देगा, ले भाई तू पूंछ पकड़ मेरी, मैं तो भाग रहा हूँ, और ऐसे बिना पूंछ के ही भाग जाएगा। तो मतलब ये क्या, this is the process called as regeneration. मतलब ये कुछ दिनों के बाद क्या करेगा, अपनी, अपनी पूंछ एज इट इज़ वापस लाएगा, आ जाएगी वो, वो प्रोसेस रहती है, लेकिन ये ह्यूमन में नहीं रहती, ठीक है। तो this is the process of regeneration. देखो देन क्या है आगे, discarded part is regenerate, regenerated after a period. तो कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद उ-, उनकी टेल वापस आ जाएगी। This is an example of limited regeneration. तो ये हर किसी में नहीं होता, कुछ लिमिटेड स्पीसीज है उसमें रीजनरेशन की प्रोसेस हो सकती है। However, under a certain situation, an ali-, animal planaria breaks up into body into two parts, and thereafter each part regenerates remaining part of the body, and thus two new planaria are formed, and this is called as a regeneration. So, एक प्लानेरिया की स्पीसीज है, उसमें क्या होता है, ये देखो, ये पूरी पेरेंट, पेरेंट वाली प्ले-, प्लानेरिया है, ठीक है, मेरे साथ साथ ये देखो, ओके, सो ये देखो, ये प्लानेरिया क्या, क्या कर दिया उसने, उसको, उसने खुद को कट कर लिया। ये देखो यहाँ से ऊपर एक पार्ट कट हो गया, यहाँ से नी-, नीचे से एक पार्ट कट हो गया, राइट। फिर after a period, after a period वो क्या होता है, वो, वो खुद को पूरे के पूरे तरह से रीजनरेट कर देता है, पूरे की तरह से एज इट इज पेरेंट से, पेरेंट की तरह डेवलप हो जाता है, ठीक है। फिर वो क्या करता है, फिर वो खुद को कट करता है, कट करता है, फिर रिजनरेट करता है। देन उसका सेकंड, ये, ये देखो यहाँ से एक पेरेंट सेल से दूसरा बन, ये देखो इस एक पेरेंट से ये बन गया, फिर ये एक पेरेंट से ये एक अलग, ये, ये एक अलग, तो ऐसे ही करके उसकी, उनकी स्पीसीज बढ़ती जाती है। So this is the process known as regeneration. Fine, यहाँ तक समझ में आ गया। अभी देखते हैं नेक्स्ट बडिंग। तो अभी हमने कल के वीडियो में, में भी बडिंग देखा था, लेकिन वो यूनिसेलुलर सेल्स में था, और अभी क्या देखने, देख, देखने वाले हैं हम, मल्टी सेलुलर्स में देखने वाले हैं, राइट। तो देखो बडिंग, बडिंग में क्या होता है, In the case of Hydra, under a favorable conditions at a specific part of its body, an outgrowth is formed by repeated divisions of regenerative cells of the body wall. मतलब ये सेम प्रोसेस है बडिंग जैसे जो जो हमने कल पढ़ा था ना, वही है सेम, लेकिन मल्टी सेलुलर में है। ठीक है, ये देखो क्या बोल बोल रहे हैं वो, specific part of the body outgrowth. तो कल कल क्या देखा था, वो एक बल्ज आ जाता है। ठीक है, हम डायग्राम में देखेंगे, ये देखो ये एक ऐसे सेल था, फिर इसको ऐसे बल्ज आ जाता है, फिर बल्ज के ऊपर ऐसे फिर से बल्ज बल्ज ऐसे ऐसे हम उसको क्या बोलते हैं, बडिंग बोलते हैं। तो यहाँ पे भी क्या होता है, यहाँ पे भी मल्टी सेलुलर मल्टी सेलुलर सेल्स में वैसे वैसे ही होता है, सेम स्पीसीज। ये देखो ये कुछ एक स्पीसीज है नोन एज हाइड्रा। ठीक है, ये प्रोसेस ये है हाइड्रा। तो इसमें क्या होता है, ये देखो ये यहाँ पे एक बड आ गया, ठीक है, ये यहाँ पे रीजनरेट हो गया। फिर इस बर्ड ने खुद को और डेवलप करके यहाँ पे और ऐसे बल्जेस क्रिएट कर दिए, ये देखो। फिर ये एक तो ये अलग अलग ब्रांचेस हो गई, लेकिन ये यहाँ पे भी अलग एक अलग बन गया हाइड्रा। ठीक है, सेम हाइड्रा, एक हाइड्रा में ये देखो एक हाइड्रा में सेकेंड हाइड्रा, फिर इस हाइड्रा में भी और हाइड्रा निकलेंगे, इस हाइड्रा में भी और निकलेंगे, यहाँ पे भी और निकलेंगे, सेम इस साइड में भी होगा एक हाइड्रा, फिर उसके ऊपर अलग हाइड्रा, फिर अलग हाइड्रा, फिर अलग हाइड्रा, ऐसे हाइड्रा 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 ऐसे वो फैलते जाएगा। तो एक स्पीसीज से बहुत सारी स्पीसीज बन जाएगी। ओके, समझ में आ गया? So this is the process, it is known as budding. ठीक है, सिंपल है। देखो क्या बोलते हैं फिर, this growth is called as a bud. तो इसको क्या बोलेंगे, बड बोलेंगे। Bud grows up progressively and finally forms a small hydra. ये ये बढ़ गया और क्या बन गया, स्मॉल हाइड्रा बन गया। Then dermal layers and digestive cavity of the budding hydra are continued continuity with those of parent hydra. तो क्या बोलते हैं, तो आप बोलोगे कि हाँ ठीक है, ये तो अलग हाइड्रा तो बन गया, लेकिन इसको पोषण कौन दे रहा है, इसको भाई चारा कौन खिला रहा है, तो ये जो पेरेंट हाइड्रा है ना, वही वो पेरेंट हाइड्रा को अटैच है, तो ये नीचे से ही आएगा, whatever food minerals water, ठीक है, नीचे से ही आएगा। तो ये पेरेंट हाइड्रा क्या करता है, नीचे से थोड़ा सा अपने बच्चे को दे देता है कि ये ले, तुझको जितना चाहिए वो उतना खा ले, बाकी रिमेनिंग वो ऊपर वाले हाइड्रा में जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। Parent hydra supplies nutrition to the budding hydra. Budding hydra separates from the parent hydra, starts to lead an independent life when it grows up and becomes able to lead an independent life. तो अभी वो मान लो कि अभी ये जो है, ये वाला जो ये जो डॉटर हाइड्रा है, अभी वो ठीक है, ठीक ठाक डेवलप हो गया, उसको लगता है कि नहीं अब मैं अपने आप अपने आप अपना न्यूट्रिशंस ले सकता हूँ, तो फिर वो क्या क्या करेगा, पेरेंट हाइड्रा से अलग हो जाएगा, यहाँ से फिर वो खुद को ऐसे तो, तोड़ लेगा, काट लेगा। ठीक है, ओके। फिर ये अलग हाइड्रा, ये एक अलग स्पीसीज बन गई, ये अल, ये एक अलग, या फिर फिर एक अलग हाइड्रा आएगा, वो भी डेवलप हो जाएगा, फिर वो खुद को ऐसे काट लेगा। ठीक है, समझ में आ गया। This is the process, it is known as what, budding. Budding in a multicellular.
Multicellular organisms. So now क्या है आगे, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। तो देखते हैं what is meant by vegetative propagation. देखो, reproduction, reproduction in plants with the help of vegetative parts like root, stem, leaf and bud, it is called as vegetative reproduction. ठीक है, अंडरलाइन कर लेना है, जब भी कोई, कोई डेफिनेशन आ जाएगी वो हमको अंडरलाइन कर लेना है, क्योंकि ये हमेशा डेफिनेशन एक या दो मार्क्स के लिए पूछते हैं। सो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, सो इसमें क्या होता है, रिप्रोडक्शन कैसे होता है, एक, एक कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं कर सकता तो उसको हेल्प लगती है, तो वो कौन किसकी हेल्प ले लेता है, जैसे रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीफ हो गया, बड हो गया, तो वो उनकी क्या ले लेता है, हेल्प ले, हेल्प ले लेता है, ठीक है, रिप्रोडक्शन करने के लिए। सो, देखो, vegetative reproduction is a in potatoes is performed with the help of eyes present on a tuber, whereas in bryophyllum it is performed with the help of buds represent on a leaf margin. देखो ये होता है ब्रायोफाइलम। ओके, सो इसको आपने देखा होगा, शायद हर किसी ने नहीं देखा होगा, लेकिन किसी, किसी किसी ने तो हम इसको ज़रूर देखा होगा, क्योंकि ये आमतौर पर मिल जाता है पाँच दस एक आधे एरिया में, एक, एक के घर में भी तो इसको यही रहता ही है ये प्लांट। ठीक है, अगर आपको ये पता नहीं होगा तो इसको मराठी में बोलते हैं पानफुटी। ठीक है, मराठी में, as all you are from Maharashtra, so you can ask to any of the your mummy and any of the aunty that, um, aunty what is meant by पानफुटी, क्योंकि उनको आप अगर बोलोगे bryo, what is mean by bryophyllum बोलेंगे तो उनको नहीं समझ में आएगा कि अरे ये कौन सा बोल रहा है, कोई अजीब ही, अजीब ही प्लांट। लेकिन आप अगर उनको बोलोगे कि आंटी आपने देखा है क्या कि पानफुटी कैसे रहती है, तो वो आपको दिखाएँगे, तो देखना ज़रूर, ठीक है, या फिर नर्सरी में वगैरह जा, जाके देख लेना। सो इसमें क्या होता है, देखो ये एक क्या है, ये एक लीफ है, तो ये लीफ के ऊपर ही देखो अलग लीफ बन, बन गए, फिर ये यहाँ पे अलग लीफ, ये देखो यहाँ पे, तो एक लीफ से, ठीक है, एक लीफ से यहाँ पे बन जाता है, यहाँ पे बन जाता है, एक लीफ से ऐसे वो हम, हम क्या कर सकते हैं, प्लांट बना सकते हैं। हम नहीं, मतलब इस प्रोसेस में ये प्रोसेस बता रही हूँ। सो ठीक है, यहाँ पे क्या ये है स्वीट पोटैटो, ये देखो इस, इसके ऊपर ही रूट्स है, ये देखो ये नीचे है ये पोटैटो, इसमें सेम प्रोसेस फॉलो होती है। ठीक है, so this is called as what, vegetative propagation. आगे क्या लिखा है देखो, in in case of plants like sugar cane and grasses vegetative propagation occurs with the help of buds present on the nodes. Nodes मतलब क्या, नोड्स मतलब लाइक, अ, ऐसे क्या बोलते हैं, गठान वगैरह बोलते हैं ना, उसको बोलते हैं नोड्स। तो उसकी हेल्प से भी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है। ओके, लाइक ये एग्जांपल्स लिख सकते हो आप, sweet potato, potato, bryophyllum, okay, carrot वगैरह एटसेट्रा लिख सकते हो। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Now moving further to the spore formation. Okay, spore formation देखते हैं अभी, इसमें क्या होता है।
देखो अभी हमको एक एक्टिविटी करना है। एक्टिविटी में क्या दिया है देखो, take a piece of wet bread, भाकरी, ठीक है, या फिर ब्रे-, ब्रेड भी ले, ले सकते हो या फिर चपाती भाकरी भी ले, ले सकते हो। And keep it in a humid place, humid place में रख देना है, ऐसे बिना ढके, ऐसे खुले रख, रख देना है एनवायरनमेंट में, ठीक है। देन क्या बोलते हैं, fungus will grow on it. तो आफ्टर टू टू थ्री, अगर आप टू टू थ्री डेज देखोगे तो उसमें कुछ फंगस जैसे लगा होगा, कुछ ऐसे ब्लैक, हम मराठी में इसको बोलते हैं बुरशी वगैरह, ठीक है। मम्मी को बता, मम्मी को बोलना कि मम्मी अगर किसी चपाती को अगर ज-, जब भी बुरशी लगती है तो दिखाना, तो फिर देख लेना। ऐसे कुछ ब्लैकिश या कभी-कभी वाइटिश पार्ट भी रहता है, क-, किसी किसी चीज़ को वाइ-, वाइट वाइट, अ, लग जाता है और किसी किसी चीज़ को ब्लैक कलर के फॉर्म में, ठीक है, तो उसको बोलते हैं फंगस। ओके, सो फंगस देख लेना है। Observe the fungus under a compound microscope. तो अभी आप बोलोगे कि मैम हम माइक्रोस्कोप कहाँ से लाए, तो जब स्कूल में ये वाला चैप्टर पढ़ोगे तब मैम को बोलना है, आप, आपके जो मैम या सर होंगे तो उनको बोलना है कि म, सर कि हमको दिखाओ। Okay, and draw its diagram, तो भी डायग्राम भी निकालना है। ओके, तो जाने दो, अभी हम देखते हैं what is mean by spore formation. Fungi like a mucor having filamentous body. तो ये जो ऐसे ऊपर ऊपर से जैसे दिखती है कि लाइक कॉटन, जो अपना कपास रहती है वैसे दिखता है लाइक अ कॉटन, लेकिन ये उसके एक्चुअल में उसके कैसे रहते हैं, लाइक, अ, फाइबर जैसे रहते हैं, फिलामेंट्स। तो ये देखो ऐसे रहते हैं वो अंदर से, लेकिन ये नेकेड आई से नहीं दिखेगा, ये दिखेगा सिर्फ, अम, किससे बोलते हैं, माइक्रोस्कोप से। इसके अलग-अलग नाम है, ये देखो ये स्पोर इसको बोलते हैं, देन ये देखो हाइफी स्टेम्स लाइक, ये जो स्ट्रक्चर उसको हाइफी बोलेंगे, ये जो रूट लाइक स्ट्रक्चर है उसको राइजॉइड बोलेंगे, ठीक है। ये डायग्राम याद रखने हैं, याद क्या लर्न ही करना है क्योंकि हमेशा ये दो मार्क्स के लिए पूछती है। ओके, देन आगे क्या है देखो, once the spore are form, spore मतलब ये, ये वाला पार्ट जैसे बनना चालू हो गया, स्पो-, sporangia burst and spores are release. तो ये देखो ये है स्पोरेंजिया, तो ये टूट के इससे क्या बन जाता है, स्पोर्स, ये जो अंदर के है वो रिलीज हो जाते हैं spores. Spores germinate in moist and warm place and new fungal colonies form. तो ये बन जाए तो ये ऐसे क्या होता है, फैल जाता है और फैल जाता है। ये देखो यहाँ पे डायग्रामेटिकली बताती हूँ, ठीक है। ये बाहर, बाहर आ गया, इससे क्या बनेगा, और स्पोरेंजिया बनेगा, ये और फेंकेगा और स्पोरेंजिया बनेगा, और फेंकेगा और स्पोरेंजिया बनेगा, तो ऐसे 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 वो क्या बुरशी फैलती जाती है, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो अभी हम नेक्स्ट वाले, अभी हम यहाँ पे इतना ही, इतना ही कवर अप करेंगे क्योंकि अगर मैं ज़्यादा बताऊंगी तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही देखेंगे। तो हमने क्या देखा है, हमने asexual reproduction multicellular organisms में देखा है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर अप करेंगे सेक्सुअल reproduction कवर करेंगे, ठीक है गाइज। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा, लगा होगा तो लाइक कीजिए, तो लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, एज वेल एज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चों, ठीक है। तो स्टे ट्यून्ड गाइस, पढ़ते रहिए। चलो बाय बाय।